Hello guys welcome to my channel my life my world. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं यहाँ पे एक बनाने वाली हूँ एक छोटा सा टेबल, cement table. और ये देखिए आप थ्री, ये प्लास्टिक के रॉड है और इसको मैं यूज़ करके मैं बनाऊँगी cement table. और मैंने इसके लिए एक वाटर ले लिया है मग में और सीमेंट घोलने के लिए आप जितना आपको ज़रूरत पड़े आप उतना ले सकते हैं। ये देखिए सीमेंट है और ये ब्राउन जो सीमेंट आते हैं नॉर्मली उस तरीके के हैं। सो इसको मैं इसमें बकेट में बनाऊंगी। सो इसके लिए मैंने ऑयल ले लिया है और ऑयल से पूरा स्प्रेड करके फिर मैं इसमें सीमेंट डाल के उसको सेट करूंगी ताकि अच्छे से सीमेंट जो मैं निकालूं तो वापस से निकल जाए। ये देखिए अब मैंने इसको लेके पूरा सेट कर लिया और यहाँ पे मैंने इसको पूरा ये सीमेंट को पूरा सेट करके और इसके ऊपर मैंने ये सारे तीन जो मैंने इसके पैर बनाए थे, सो मैंने इसको पूरा उसमें अटैच कर दिया और टेप लगा दिया ताकि वो यहाँ वहाँ ना हिले और स्टेबल रहे। फिर उसके बाद सूखने के बाद मैंने इसको टेप निकाल दिया और ये देखिए ये बिल्कुल ही स्टेबल हो गया है। अभी थोड़ा ज़्यादा स्टेबल नहीं हुआ था बिकॉज़ ये थोड़ा से सीमेंट होते हैं, कण सूखने में टाइम लगते हैं। सो ये ब्रश और ये पेंट के उससे मैंने हेल्प से और ये मैंने ले लिया ब्राउन, जो शाइनी ब्राउन आते हैं उस तरीके कलर मैंने पेंट लिया है। और इसको मैं अच्छे से यहाँ पे पेंट करूँगी बिकॉज़ ये थोड़ा सा सीमेंट होता है रफ़ होता है, सो पेंट करने में भी थोड़ा सा वो लगेगा। और आप पुट्टी भी लगा सकते हैं और बट मैंने इसको पुट्टी का यूज़ नहीं किया था, सो मैं इसके ऊपर ही डायरेक्टली लगा रही हूँ बिकॉज़ जो चीज़ें आप जितना यूज़ करोगे अच्छा तो बनेगा ही उतना, बट जो चीज़ें हैं उतने में मैंने कोशिश किया कि मैं अच्छा सा एक प्यारा सा टेबल बना के तैयार कर दूँ। सो मैंने इसको ऑलरेडी जो इसके मैंने ये पैर थे, सो इसको प्लास्टिक को मैंने ऑलरेडी पेंट करके अच्छा सा ब्लैक कलर का ये पाइप था, ये उसको मैंने ब्लैक कलर से स्प्रे पेंट किया था। सो आप देख रहे हैं। और ये देखिए मैंने इसको सीमेंट के ये ऊपर से मैंने पेंट करना स्टार्ट कर दिया है बिकॉज़ ये सीमेंट का है तो इसके वजह से इस पर थोड़ा सा पेंट चढ़ना मुश्किल हो रहा था स्टार्टिंग में, बट धीरे धीरे उसके बाद फिर ये जब चढ़ना स्टार्ट हुआ फिर तीन चार कोटिंग करके मैंने इसको प्रिपेयर किया। और ये देखिए जब मैं इसमें कोशिश कर रही हूँ तो लग ही नहीं रहा था कि इसमें पेंट चढ़ रहा है। और थोड़ा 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 करके मैंने इसमें मैंने सोचा था कि ये जो थोड़े थोड़े गैप्स इसमें डॉट्स बने हुए हैं बन गए थे। और मैंने टैप किया था, जैसे आप जब डालते हो सीमेंट तो उस पर आप अच्छे तरीके से टैप करोगे तो ये बुलबुले इसमें नहीं आ बन के आते हैं, बट वो थोड़ा रह ही जाता है कितना भी आप करो। सो इसके बाद फिर मैं इसको तीन चार कोट करके, ये देखिए आप किस तरीके से इसमें रफनेस इतना आ रहा था, उसके बावजूद ये पता नहीं चल रहा था। फिर मैं इसको हाइड करने के लिए मैंने बहुत ही तीन चार कोटिंग करके मैंने पेंट किया। और ये देखिए अब जाके थोड़ा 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 लग रहा है कि हाँ ये इस तरीके का पेंट है, इस कलर का है। सो मैंने इसको पूरी तरीके से पेंट कर लिया। और अब ये देखिए, ये मेरा टेबल बनकर रेडी हो गया है। और ये लग ही नहीं रहा है कि ये वुडन नहीं है, ये सीमेंट से बना है। और बहुत ही प्यारा, बहुत ही ड्यूरेबल और इतना मज़बूत, बिकॉज़ ये प्लास्टिक के इसके लेग्स जो हैं ये प्लास्टिक के हैं और लेकिन उसके बावजूद इसमें बहुत ही ड्यूरेबिलिटी है और दिखने में बहुत ही प्यारा सा लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि ये वुडन नहीं है और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, तो इसको आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। सो ये देखिए, और आप इस पर कुछ भी रख सकते हैं, कुछ भी तरीके से सामान डेकोरेट करके आप रख सकते हैं। और ये देखिए, ये है मेरा फाइनल लुक। ये आप देख सकते हैं कि मैंने कितना भारी चीज़ इस पर रखा है और डेकोरेट करके आप बहुत ही प्यारा लगेगा। और ये देखिए, जिस तरीके से आप इसको अगर ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आपके रूम में बहुत ही अच्छा सा एक टेक्सचर बनकर आएगा। सो, बिल्कुल ट्राई करिएगा इसको। So thanks for watching, bye bye.